ओल्राइट दोस्तो दिवाली का मौसम है, स्मार्ट वॉचिस सभी लोगों खरीदने हैं मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि 5,000 रुपए के नीचे सबसे अच्छे स्मार्ट वॉचिस जो है आजकल मार्केट में कौन से कौन से हैं बहुत सारे रिसर्च किये हुए, बेसिक क्राइटरिया रखा हुआ है और उसके हिसाब से हमने रैंक भी किये हुए लेकिन आगे बढ़ने से पहले चीज कहना चाहता हूँ आपसे दोस्तों, अगर एक साल पहले की बात मैं करूँ तो दस हजार में जो वाचिस आते थे वह आजकल वही फीचर जो दस हजार के वाच में थे वह आजकल पांच हजार रुपे के वाचिस में आ गये है जी हा, for example, Bluetooth calling, flagship level के smartwatches में होता था अब 5000 के नीचे वाले जो smartwatches हैं, उसमें भी आने लग गए हैं so it is very important, पिछले साल भी हमने ये वीडियो किया हुआ था तभी 5000 के नीचे एक भी वाच में Bluetooth calling नहीं था लेकिन अब आ गए हैं, वैसी दोस्तों कम से कम पांच दिन की बैटरी लाइफ चाहिए अप support होना चाहिए और सबका app support बहुत अच्छा है तो वो होना चाहिए, heart rate sensor है, SPO2 है, उसकी वैसे जो criteria मैंने रखा हुआ है आपको एक अच्छा ही watch मिलने वाला है, that is a guarantee तो पाँचवे नंबर पर आता है दोस्तों, Firebolt Dynamite, यह Indian brand है and Bluetooth calling तो है, इसमें 8 दिन का battery life है, अच्छा app support है 100 प्लस watch faces आते हैं, so overall अगर आप देखोगे, तो यह एक अच्छा है बट सबसे बड़ी बात जो है, इसकी बड़ी screen अगर मैं पांचो watches के पास देखो, तो सबसे बड़ी screen इसमें है 1.81 इंच की सही में बड़ा watch है, अगर आपके wrist बड़े हैं, तो सही में बहुत अच्छा होगा और उतना ही नहीं, इसकी price जो है, धाई हजार रुपे है यहां, पांच हजार के नीचे, धाई हजार रुपे है, सोचिए, value for money के लिए मैं कहूंगा, यह बहुत ही ज्यादा value for money smart watch है बढ़ते हैं, second number के, नहीं, second नहीं, चौथे number के watch की तरह Fast track, reflex, hello, इसमें जो सबसे special चीज है, वो है voice assistant generally again, पांच हजार के नीचे यह watches होते हैं, उनमें voice assistant वगेरे नहीं मिलता है, लेकिन इसमें आता है, 1.69 इंच की screen है दोस्तों, इसमें पांच दिन की battery life आती है, जी हां, five days is what the battery life is, बाकी watch faces, heart rate sensor, SPO2, वो सब है, and fast track की branding है, fast track जो है, बहुत ही अच्छा brand है, और इसकी जो प smart watches के अंदर games, that is definitely a plus, किसी और watch में वो नहीं है, सब चीजों के पास देखोगे, तो definitely at number 4, all right दोस्तों, तीसरे number पे आता है, noise का color fit pro 4, बड़े बड़े नाम होते हैं, बड़े एक चीज़ बताओ, इसका भी display बड़ा है, 1.72 इंच का display है, बट उससे भी ज्यादा 500 nits brightness है, याद रखी, एक smart watch में उसका जो brightness होता है, वो बहुत important होता है, and if you want a really bright watch, क्योंकि आप जादा outdoors वगेरे, देखते हो smart watch को, then definitely 500 nits brightness जो है, जादा फाइदे मंद होगी, इसमें 1.500 watch faces है, 1.500 से भी जादा, so that is their 7 days battery life, यहा, 7 days battery life है, which I think is really good, और बाकी सब जो standard features है, वो सब त value for money, noise color fit pro 4, alright, अब दोस्तों पहुच गए है, second number, दो top वाले कौन से, अगर आपको एक छोटा watch सही है, तो definitely आप second number के पास देख सकते हो, Deezo watch R-Talk, इसका नाम है, R for round, round dial है, और छोटा display है, 1.3 इंच का display है, लेकिन AMOLED डिस्पले आता है, इसके अंदर, yes, AMOLED डिस्पले, and सबसे बड़ी battery life, 10 days battery life आपको इसके अंदर मिलती है, so, and Deezo is very, very good when it comes to smartwatches, multiple smartwatches इनों ने लाँच किये, बाकी सब जो features, Bluetooth calling, heart rate sensor, SPO2, watch faces, app support, सब कुछ आता है इसके अंदर, और अगर प्राइस के बारे में बात करों, तो ये 5,000 रुपे का, याद रखिए, AMOLED डिस्पल 2. And finally, पहुच गए है, number 1 के पास, जी हा, अब दोस्तों, बाकी सब जो smartwatches थे, उनमें, phone का GPS इस्तिमाल करते हैं, stand-alone GPS watch पे नहीं था, लेकिन number 1 पे दोस्तों है, realme watch 3 pro, क्योंकि इसमें stand-alone GPS आता है, उतना ही नहीं, 1.78-inch का AMOLED डिस्पले आता है, इसके अंदर, तो battery life भी आती है, so that is good, 110 plus watch faces है, वो भी अच्छा है, spo2, heart rate, sensor, बाकी सब जो features watch में चाहिए, वो सभी आते हैं इसके अंदर, so battery life, जो सबसे important है, और डिस्पले के मामले में इतना अच्छा है, और इसलिए number 1 पे है, लेकिन price, 5000 के नीचे है, so again, at upper end, अगर मैं कहूं, 5000 रुपे म में बहुत सारी चीज़े offer करता है, including GPS, जो flagship level के watches में होता है, so definitely यह जो है, realme watch 3 pro, यह हमारी list पे आता है, number 1 पे, वैसे दोस्तों, जो भी smart watches में आपको बताए हुए है, सभी के links मैं नीचे description में दे रहा हूं, so go and check it out, वैसे दोस्तों, आप बताईए नीचे comment section में, कि आपक के पास दूसरा कोई है, नीचे comment section में जरूर बताएगा, और यह भी बताएगा, कि यह जो ranking है, ठीक लग रही है आपको, हमने तो बहुत research करके लाया हुआ है, और इसलिए दोस्तों, time बहुत जाता है, effort बहुत जाता है, like करना मत बूलियो, और subscribe नहीं है, तो subscribe ज़रूर की झाल झाल